basidiomycetes, अब basidiomycetes के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, basidiomycetes को क्लब fungi भी बोलते हैं, इसे क्लब fungi भी बोलते हैं या फंगी भी कहते हैं, ठीक है। इसका एग्जाम्पल जो है basidiomycetes का एक कॉमन एग्जाम्पल जिसे कहते हैं मशरूम। तो हम इसमें ज़्यादातर मशरूम के बारे में पढ़ेंगे कि मशरूम कैसा होता है, कितना बड़ा होता है, कैसा दिखता है, ठीक है ना। इसके बारे में ज़्यादातर हम जानेंगे, कौन से मशरूम हम हम खा सकते हैं, कि, कितना हार्मफुल है, ठीक है। ये सब हम मशरूम के बारे में जानेंगे। फिर और इसमें basidiomycetes में रस्ट और स्मट के बारे में पढ़ना है, रस्ट और स्मट और मशरूम के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो basidiomycetes का माइसेलियम जो है ब्रांच रहता है, किसका ब्रांच होता है और सेप्टेड होता है। ब्रांच मतलब ऐसे ब्रांच होता है, ठीक है, ठीक है, ब्रांच होता है और क्या है, क्या है, सेप्टेड, ऐसे सेप्टेड, यहाँ पर न्यूक्लियस ऐसे होता है और ये ब्रांच होता है और सेप्टेड होता है, ठीक है, इस टाइप का ऐसे ब्रांच होता है और ये सेप्टेड होता है। ये मोस्ट, ये क्या है, मोस्ट एडवांस, ठीक है, ये मोस्ट एडवांस फंगी, ये हमेशा देखने को मिल ही जाते हैं। ये fungi क्या है, हमेशा देखने को देखने को हमेशा मिल जाते हैं, ठीक है ना। मोस्ट एडवांस और most commonly seen seen fungi, ठीक है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या क्या, मशरूम इसका एग्जाम्पल है, ब्रैकेट fungi, पफ बॉल, ये सब, ठीक है। Plant bodies body are parasitic, example है रस्ट एंड स्मट। जो प्लांट प्लांट को जो हार्मफुल इफेक्ट पहुंचाता है, उसके जो उस उसमें जो बीमारी कॉज करता है, उसमें जो बीमारी जो होता है वो रस्ट और स्मट के स्मट के रूप में होता है, ठीक है। अब इसका सेक्सुअल स्पोर के बारे में पढ़ेंगे। इसमें ए से नहीं, इसमें ए सेक्सुअल जो होता है, इसमें ए सेक्सुअल जो होता है, ए सेक्सुअल वो क्या होता है, इसमें प्रेजेंट ही नहीं होता है, ठीक है, इसमें प्रेजेंट नहीं होता, इसमें एब्सेंट होता है। बट ये वेजिटेटिव वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन और vegetative reproduction takes place by fragmentation, ठीक है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन से होता है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन से होता है, इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है। अब इसका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, लेकिन इसमें क्या क्या एब्सेंट होता है, सेक्स ऑर्गन एब्सेंट होता है, फिर भी ये क्या करता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है। अब माइसेलियम, माइसेलियम के बारे में पढ़ेंगे। माइसेलियम माइसेलियम टू टाइप्स के होते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी, ठीक है, प्राइमरी और सेकेंडरी। तो एक है प्राइमरी जो है हैप्लोइड होता है और सेकेंडरी जो है डिप्लोइड होता है। तो प्राइमरी में जो है सिंगल सेल सिंगल न्यूक्लियस होता है और डिप्लोइड में डबल न्यूक्लियस, और स्ट्रेट होता है और ये ब्रांच होता है। तो इसी को बोलेंगे अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। इसको क्या बोलेंगे, इसी को बोलेंगे अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन।
अब देखते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है। यहाँ पर दो माइसिलियम है, दो माइसिलियम है, मेल और फीमेल, ठीक है, मेल फीमेल है। फिर इसका जो एक सेल टूटा और इसका एक सेल, दोनों का एक एक सेल टूट कर ऐड हो गया, ठीक है, जुट गया, यहाँ पर जुड़ गया। अब जुड़ना, जुड़ जो जाता है, एक मेल और फीमेल जुड़, जुड़ जाता है, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, प्लाज्मोगैमी कहेंगे, प्लाज्मोगैमी कहेंगे। लेकिन अभी जो न्यूक्लियस जो है इसका फ्यूजन नहीं हुआ, इसका मैटिंग अभी नहीं हुआ है, लेकिन अभी एक ही मतलब दोनों का एक एक सेल आके यहाँ पर ऐड हो गया है, किसमें, फीमेल में। तो इस यहाँ पर क्या हो गया, दो न्यूक्लियस हो गया, दो न्यूक्लियस हो गया, तो इसको क्या बोलेंगे, डाइकार्योटिक स्टेज कहेंगे, इसी को बोलेंगे डाइकार्योटिक स्टेज, इसमें दो एन हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ दो एन मिक्स जो होता है, दोनों दोनों एन जो है, ठीक है, दो एन जो है, दोनों का, दोनों न्यूक्लियस जो मिक्स हो जाता है, ठीक है, मैटिंग हो जाता है, इसको क्या बोलेंगे, कार्योगैमी कहेंगे, इसी को बोलेंगे कार्योगैमी, और इसको प्लाज और इसको प्लाज्मोगैमी, ठीक है। अब क्या होता है, कार्योगामी मियोसिस होता है, क्या होता है, कार्योगामी मियोसिस यानी कि टू एन डिप्लोइड, तो क्या होता है, एक्सोजीनियसली होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा होता है, एक्सोजीनियसली होता है, एक्सोजीनियसली होता है। और तो मतलब टू एन मियोसिस होना मतलब एक से, एक से चार, चार प्रोजनी का बनना, मतलब चार न्यू, न्यू सेल का बनना, ठीक है ना, चार, चार बेबीज का जन्म लेना, ठीक है, ठीक है। तो, तो फोर, फोर स्पोर बनता है इसमें, क्या, फोर बैसिडियो स्पोर, तो बैसिडियम का कितना स्पोर बनता है, फोर स्पोर, फोर बैसिडियो स्पोर बन जाता है मियोसिस। क्योंकि क्यों बनता है, क्योंकि मियोसिस है, डिप्लोइड है, ठीक है। अब है ईच बैसिडियम, हर एक बैसिडियम प्रोड्यूस कर, क्या करता है, हर एक बैसिडियम प्रोड्यूस करता है फोर बैसिडियो स्पोर प्रोड्यूस करता है। अब है basidia are arrange in, basidia जो अरेंज होता है फ्रूटिंग बॉडी में, किस फ्रूटिंग बॉडी में अरेंज होता है बैसिडिया, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं, हम बोले थे कि अरेंज जब फ्रूटिंग बॉडी में अरेंज हो रहा है उसको कार्प लग जाता है, तो क्या हो जाएगा, बैसिडियो कार्प, क्या हो जाएगा, बैसिडियो कार्प, बैसिडियो कार्प। इसका एग्जाम्पल है अगारिकस जो कॉमन मशरूम है, एस्टिलागो, स्मल्ट, पक्सिनिया, रस्ट, ठीक है, पक्सिनिया जो है रस्ट। तो हम इसके याद करने के लिए एक ट्रिक लेकर आए हैं, इसका एग्जाम्पल याद, याद हो जाएगा इजीली। मुझसे अगर उसने स्मूथली बेसिक पूछा तो रफली आंसर दूंगा, ठीक है, मुझसे अगर उसने स्मूथली बेसिक पूछा तो रफली आंसर दूंगा। तो यहाँ से हर, हर एक वर्ड का फर्स्ट, फर्स्ट लेटर लेंगे, ठीक ना। तो एम से मशरूम, एम से मशरूम, और, अ, मशरूम क्या बोलते हैं, इसका फर्स्ट लेटर लेंगे तो एगारिकस, तो मशरूम क्या बोलते हैं, एगारिकस। यू, यू से लेंगे एस्टिलागो, यू से एस्टिलागो, स्मल्ट, यहाँ पर देखेंगे अस्टिलागो क्या बोलते हैं, स्मल्ट, तो वैसे ही अस्टिलागो स्मल्ट। फिर यहाँ बी से basidiomycetes, किसका है ये सब एग्जाम्पल, basidiomycetes का, ठीक है। पी से पक्सीनिया, पी से पक्सीनिया, ठीक है। फिर यहाँ पर टी नहीं लेंगे, यहाँ पर आर लेंगे, आर से रस्ट, आर से रस्ट। यहाँ पर देखेंगे पक्सीनिया को क्या बोलते हैं, पक्सीनिया को रस्ट, रस्ट कहते हैं। तो यहाँ पर पक्सीनिया को यहाँ पर क्या बोलेंगे, आर से रस्ट। और आंसर दूंगा, इसका कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है। Thank you.